चालीस दिन में युवक को साथ बार साप काटने का मामला तूल पकड़ता जा रहा है पतैपूर के विकास द्रुवेदी का मामला देश बर में चल्चा में बना हुआ है विकास द्रुवेदी को 40 दिन के अंदर इस साप ने साथ बार काटा है हाला कि विकास द्रुवेदी हर बार इलाज के बार ठीक हो जा रहा है लेकिन अब विकास ने दावा किया है कि नोवी बार साप काटेगा और कोई बचा नहीं पाएगा दो जून को पहली बार साप ने काटा जब मैं अपने बिष्टर विछा रहा हुआ था इसके बाद मैं सनी वार संडे लगातार बाइट कर रहा है मेरे उपर और तीसरी बार तो हमें ऐसा सपना आया था मतलब रात में कि हम आपको नौ बार काटे में, तीसरी बार में, तो ये बात हमने अपने परिजन को बताई, माता जी को बताई, पीता जी को बताई, चाचा को बताई, सब को मैंने ये बात उनके सग्यान में डाली, इसके बाद में, जब चौती बार तो, पहली बार तो काटा, तो हमें ये लगा था कि अईसे बारिस का मौसम चल रहा है निकल आया होगा, पैर पढ़ गया होगा तो काट लिया दूसरी बार ये लगा कि साथ पैर पढ़ गया हो, इसकी वज़े से काट लिया हो ठीक, और तीसरी बार जब मेरे साथ ये हास्सा हुआ तब हमको यह लगा कि यह कोई मतलब ऐसे नहीं काट रहा है कोई नो कोई इसका पीछे का राज है फिर इसके बाद 4 बार काटा पांस भी बार काटा छट्वी बार काटा सातवी बार काटा तब उसका देन चेंज हो गया काटने के पहले हमें चार पांच घंटे पहले से अभास हो जाता है कि आज के दिन हमें काटेगा हम अपने परिजनों को बता देते हैं सब को बता देते हैं बताने के बाद में जब बता देते हैं तो लोग हमको चारो तरफ से कबर कर लेते हैं पहले चार बार तो अपने घर में रहे ठीक है और दो बार चाचा के आ रहे और एक बार मौसी के आ रहे जब तीसरी बार काटा था तब डाक्टर जवाहर जो हमारा इलाज करते उन्होंने हमें कहा था कि कुछ दिन के लिए तुम कहीं अब बाहर चले जाओ बाहर जाके अपन रिलेशन में कहीं रह लो तो एह फतेपुर में खुसवक्त रायनगर गेट के पास राधानगर में मौसी रहती मेरी तो मैं उनके आहां रहा जाके ठीक है तो वहां जब रहा तो जब वहां सटर्डे संडे पड़ा तो शुक्रवार की रात साड़े बारा बजे उसने हमें क निकल के किनारे से जा रहा था तो किवल मुझको इतना दिखा था ठीक दूसरी बार मैं बातरूम में था तो बातरूम में तो बातरूम करके पैंट उपर कर रहा था तो यहां पैर में काटा उसने जब पैर में काटा तो भगा तो बातरूम के किनारे से पाइप गया हुआ कि हाथ में तो पकड़ लिया है, एक बार काठी लिया है, दुबारा भी काठ लेगा तो क्या होगा, नसर तो उतना ही होगा, एक बार जब दुबारा उसको पकड़ने कोशिस करके बाहर निकाला तो उसने हाथ में काठा, हाथ में काठने के बाद हमाएं हाँ से सिलिप हो गया क्योंकि हाथ भी मेरे गीले थे अब हम साफ के बारे में आज तक कभी मैंने साफ तो देखा ने यह है कि बलैक कलर का साफ था लगभा कितना बड़ा था यह बात जो आप से कहता है कि मैं इतने बार काटूंगा यह क्या कैसे कहता है सपने में मुझको खुद बताया है कि तीसर माहराज ना पंडित कोई भी आपको मौलाना तक नहीं बचा सकता है के बाद में बोलाए तो गए पहली बर गए ठीक है तो जिसे पहली बार गए तो वहाँ रात में साड़े दस, साबस दस बचे काटा था ठीक है तो यह हमें तो याद नहीं है की क्या कहिते हैं वहां गए, वहां क्या बात हुई मगर बाद में हमें यह पता चला कि हमाई परिजनों ने बताया कि पहली बार जब काटा था सब सरकारी अस्पताल ले गए थे देखे, अब आदमी को जब साप काटता है ना तो दस-पंदर मिनट का खेल होता है बस दस-पंदर मिनट में तो आदमी चला जाएगा या तो बचना होगा तो बच जाएगा जितने बार आपको सापने नहीं काटा है आपके ऊपर एंटी वेनम लगा दिया जाएगा तो आपको क्या हाल होगा वो आप खुद जानेगा आपको तो खुद ही पता होगा डॉंक्टर खुद जानते होंगे चीज़ अज़ा हर बास सनुवार पड़त था इस बार आपको ब अब इस सठाड़े को तो नहीं काटेगो कि ब्रास्पुत्वार को बाइट कर चुका है अपनी अब कटेगे सठाड़े को पक्का है फतेपूर प्रशासन सुलजाएगा रहस से विकास दुर्वेदी के पीछे पड़े सापकार ऐसे सुलजाने के लिए फतेपूर प्रशासन आगे आया है विकास को साप काटने के मामले में जाच के लिए बकायदर कमेटी बनाए गई है कमेटी हर सापके बार बार काटने और इलाज समेथ सभी पहलू पर जाच करेगी कमेटी जाच के बाद इस सापके बार बार काटने की रिपोर्ट डियम को सोपेगी क्या है पूरा मामला मलवाथ हाने शेत्र के सोरा गाउं के रहने वाले विकास द्रुवेदी को बार बार साब काट रहा है विकास की ओर से दावा किया जा रहा है कि साब अब तक साथ बारू से निशाना बना चुका है CMO डोक्टर राजीव नयन गिरी ने कहा कि तीन डोक्टरों की कमेटी बनाई गई है ये कमेटी विकास का इलाज करने वाले निशी होस्पिटल के डोक्टर से पूस्ताज करेगी इसकी जाज की जाएगी कि अगर साथ बार साप ने काठा तो डोक्टर ने उसे क्या इलाज किया एक ही अस्पिताल से चल रहा इलाज मिली जानकारी के नुसर हर बार विकास का इलाज एक ही अस्पिताल में करवाय जा रहा है विकास और उसके पधीजन अभी तक इलाज के लिए सरकारी अस्पताल ने गए है जबकि जिले के सभी सरकारी स्पतालों में साम काटने का इलाज और सारी दवाई भी है लेकिन विकास दरुवेदी इलाज के लिए सिर्फ एक इस्पताल जा रहा है झाल झाल